Very good morning dear students. Students, आज की क्लास में हम एक नए कोशिकांग के बारे में स्टडी करेंगे और वह हमें ध्यान रखना है mitochondria. ध्यान दीजिए किसके बारे में हम पढ़ेंगे आज, mitochondria के बारे में। तो सबसे पहले हमें ध्यान रखना है कि mitochondria का मतलब क्या है, इस अर्थ क्या है इसका। तो ध्यान दीजिए, mitochondria दो शब्दों से मिला है, एक तो माइटोस, और माइटोस का मतलब होता है थ्रेड यानी सूत्र, और आप ध्यान दीजिए कॉन्ड्रिया का मतलब होता है ग्रेनुअल्स यानी कणिका। तो इसे हम एक और नाम देते हैं, क्या नाम देते हैं, सूत्र कणिका के नाम से भी जाना जाता है। तो कई बार हिंदी में लिख दिया जाता है सूत्र कणिका, तो आप क्या ध्यान दीजिए mitochondria को सूत्र कणिका के नाम से भी जाना जाता है। अब उसके बाद में बात करते हैं खोज की। तो mitochondria की खोज किस प्रकार से हुई उस बारे में देखते हैं कि mitochondria है वह सबसे पहले किसने खोजा था, इनकी खोज किस प्रकार से हुई थी, तो ये हमें ध्यान रखना है। तो खोज में आप ध्यान दीजिए तो सबसे पहले mitochondria की खोज की थी वह कोलिकर ने की थी। कोलिकर ने इनको सबसे पहले आपको ध्यान रखना है रेखित पेशियों में देखा था। तो कोलिकर ने कीटों की रेखित पेशियों में इनको सबसे पहले देखा था, ये हमें ध्यान रखना है। फिर उसके बाद में फ्लेमिंग ने, आपको ध्यान रखना है कि फ्लेमिंग नामक वैज्ञानिक थे, इन्होंने mitochondria को एक नाम दिया फ्लेमिंग, और फ्लेमिंग से ही आपको याद रखना है इन्होंने नाम दिया फाइलिया। क्या नाम दिया, तो आप ध्यान दीजिए इन्होंने फाइलिया नाम दिया। फिर उसके बाद में एक वैज्ञानिक का नाम ध्यान रखना है, वो ध्यान रखना है अल्टमान। अल्टमान ने इसको बायोप्लास्ट नाम दिया। ध्यान दीजिए अल्टमान ने इसको क्या नाम दिया, बायोप्लास्ट नाम दिया। और उसके बाद में सी बेंडा ने इसको mitochondria नाम दिया। तो सी बेंडा ने इसको क्या नाम दिया, mitochondria नाम दिया, ये हमें ध्यान रखना है। तो mitochondria की खोज के बारे में कुछ चीज़ें हमें क्लियरली ध्यान रखनी है कि खोज सबसे पहले कोलिकर ने की थी, और आप ध्यान दीजिए फ्लेमिंग ने फाइलिया नाम दिया, अल्टमान ने बायोप्लास्ट नाम दिया और सी बेंडा ने mitochondria नाम दिया। तो ये हमें ध्यान रखना है। अब ध्यान दीजिए खोज के बाद में हमें ध्यान रखना है उपस्थिति, mitochondria कहाँ उपस्थित होता है। तो आप ध्यान दीजिए सभी यूकैरियोटिक कोशिका में उपस्थित होता है, प्रोकैरियोटिक कोशिका उपस्थित नहीं होता है। सभी यूकैरियोटिक सेल्स होती हैं, उन सभी यूकैरियोटिक कोशिकाओं के अंदर ये उपस्थित होता है। तो mitochondria होगा ये सभी यूकैरियोटिक कोशिकाओं के अंदर उपस्थित होता है। तो ये उपस्थिति हमें ध्यान रखनी है। फिर उसके बाद में इनके आकार की बात करें तो ये आकार में होता है वो कैसा हो सकता है, गोलाकार हो सकता है, छड़ाकार हो सकता है, तंतु रूपी हो सकता है। तो गोलाकार, छड़ाकार या तंतु रूपी, डिस्क रूपी इसकी संरचना होती है। अलग अलग कोशिकाओं में इनकी संरचना भिन्न हो सकती है अलग अलग जीवों में, ये हमें ध्यान रखना है। फिर उसके बाद में इनकी संख्या की बात करें तो ये संख्या इनकी होती है वह आप ध्यान दीजिए कि भिन्न भिन्न होती है, यानी इनकी संख्या 50 से लेकर के और 5000 तक भी हो सकती है। 50 से लेकर के कितनी हो सकती है? 5000 तक प्रति कोशिका इनकी संख्या हो सकती है। ध्यान दीजिए कुछ जीवों में इनकी संख्या एक भी होती है, जैसे आप ध्यान दीजिए माइक्रोस्टेरियोस, माइक्रोस्टेरियोस है, क्लोरेला है, इनके अंदर आप देखिए माइक्रोस्टेरियोस है या क्लोरेला, इनमें प्रत्येक कोशिका में इनकी संख्या कितनी होती है? एक होती है, ये हमें ध्यान रखना है। तो माइक्रोस्टेरियोस और क्लोरेला जैसे जो जीव होते हैं उनके अंदर प्रत्येक कोशिका में इनकी संख्या कितनी होगी? एक होगी। और आप ध्यान दीजिए ट्रिपेनोसोमा, ये ट्रिपेनोसोमा है, इसके अंदर भी कितनी संख्या होती है? तो एक होती है, ये हमें ध्यान रखना है। तो प्रत्येक कोशिका में इनकी संख्या एक भी हो सकती है, पचास भी हो सकती है और पाँच हज़ार तक भी हो सकती है। आप ध्यान दीजिए एक और प्रोटोजोआ जिसका नाम है अमीबा, अमीबा की एक जाति है chaos chaos, amoeba chaos chaos amoeba है, उसमें आप ध्यान दीजिए केओस केओस है, उसके अंदर आप देखिए तो mitochondria की संख्या होती है वो पाँच हज़ार तक होती है। कितनी होती है? पाँच हज़ार तक होती हैं। तो ये हमें ध्यान रखना है कि इनकी संख्या होती है वो भिन्न भिन्न कोशिकाओं में अलग अलग होती है। इनकी संख्या है वह पाँच पचास से लेकर के और आपको ध्यान रखना है पाँच हज़ार तक हो सकती हैं, जैसा कि हमने यहाँ पर देखा है। अब हमें ध्यान रखना है इनकी संरचना के बारे में कि mitochondria की संरचना किस प्रकार की होती है। ध्यान दीजिए संरचना के बारे में, तो mitochondria है वह एक दोहरी झिल्ली से परिबद्ध होता है। Mitochondria होगा, इसके बाहर की ओर कितनी झिल्ली पाई जाती है? दो झिल्ली उपस्थित होती है। मैं छोटा सा डायग्राम बना रहा हूँ, आसानी से आपको समझ में आ जाएगा शायद। ध्यान दीजिए, ये हमें ध्यान रखना है mitochondria, और mitochondria में सबसे बाहर की झिल्ली ये होती है और वसा और प्रोटीन से बनी होती है। अंदर की झिल्ली भी इस प्रकार से होती है ये, परंतु अंदर की झिल्ली होती है वह लगातार नहीं होती है, बाहर की झिल्ली होती है वह सतत होती है, ये हमें ध्यान रखना है। अंदर की झिल्ली में जगह जगह पर क्या पाए जाते हैं? उभार पाए जाते हैं, जिन्हें हम क्रिस्टी कहते हैं। तो अंदर की झिल्ली में जगह जगह पर क्या पाए जाएंगे? उभार पाए जाएंगे, और उसी उभारों को हम किस नाम से जानते हैं? क्रिस्टी के नाम से जाना जाता है। तो ये इस प्रकार से आपको ध्यान रखना है, mitochondria की संरचना होती है। अब ये सबसे पहले आपको ध्यान रखना है ये कौन सी झिल्ली हो जाएगी? बाह्य झिल्ली। ये कैसी होती है? सतत होती है, लगातार होती है। और उसके बाद में ये झिल्ली कौन सी है? आंतरिक झिल्ली है, ये हमें ध्यान रखना है। तो ये कौन सी झिल्ली हो जाएगी? आंतरिक झिल्ली होती है। तो mitochondria में एक बाहरी झिल्ली और दूसरी कौन सी झिल्ली हमें ध्यान रखते हैं? आंतरिक झिल्ली। और इन दोनों झिल्लियों के मध्य का अवकाश होता है जिसे हम अंतर माइटोकॉन्ड्रियल अवकाश कहा जाता है। तो इस प्रकार से अंतर माइटोकॉन्ड्रियल अवकाश या परिझिल्ली का अवकाश कह सकते हैं, या आप ध्यान दीजिए माइटोकॉन्ड्रियल स्पेस कहा जा सकता है, पेरीमाइटोकॉन्ड्रियल अवकाश कहा जा सकता है। तो ये हमें ध्यान रखना है, पाई पेरीमाइटोकॉन्ड्रियल अवकाश उपस्थित होता है। तो ये हमें ध्यान रखना है, पेरीमाइटोकॉन्ड्रियल अवकाश उपस्थित होता है।
क्लियर हो गया। ये तीन झिल्लियों से घिरा हुआ रहता है, यानी दो झिल्ली उपस्थित होती है। सबसे पहले बाहर की ओर होती है बाह्य झिल्ली और अंदर की ओर होती है आंतरिक झिल्ली। देखो ध्यान दें कि बाह्य झिल्ली और आंतरिक झिल्ली के बीच का अवकाश होता है, उस अवकाश को हम क्या कहते हैं? पेरीमाइटोकॉन्ड्रियल अवकाश कहते हैं। और पेरीमाइटोकॉन्ड्रियल अवकाश में आप ध्यान दीजिए पायरुविक अम्ल एवं पायरुविक अम्ल एवं वसा के वसा के ऑक्सीकरण के एंजाइम उपस्थित होते हैं। वसा के ऑक्सीकरण से संबंधित एंजाइम होते हैं वह यहाँ पर उपस्थित होते हैं। तो वसा का ऑक्सीकरण होगा या पायरुविक अम्ल का जो अपचयन होगा और वसा का अपचयन होगा वह कहाँ पर होगा? तो यहाँ पर होता है। तो ये हमें ध्यान रखना है, यहाँ पर वसा और पायरुविक अम्ल के अपघटन से संबंधित एंजाइम होते हैं वह किसमें उपस्थित होती है? पेरीमाइटोकॉन्ड्रियल अवकाश में उपस्थित होते हैं। फिर आंतरिक झिल्ली की बात करें तो आंतरिक झिल्ली के अंदर की ओर जो झिल्ली होती है वह झिल्ली आपको ध्यान रखना है, उस पर बहुत सारे रैकेट नुमा संरचनाएं उपस्थित होती है, टेनिस की रैकेट नुमा संरचनाएं, जिन्हें हम एफ नॉट एफ वन कण कहा जाता है। तो इन्हें हम क्या कहेंगे? एफ नॉट एफ वन कण कहा जाता है। ये एफ नॉट एफ वन कण होते हैं, इसे ही हम एक और नाम देते हैं, ऑक्सीसोम भी कहा जाता है। इसे हम किस नाम से जानते हैं? ऑक्सीसोम के नाम से भी जाना जाता है। ये आपको ध्यान रखना है, इस पर एक एंजाइम उपस्थित होता है जिसे हम एटीपीएज एंजाइम कहते हैं, या इसे हम एटीपी सिंथेज भी कह सकते हैं। तो ये हमें ध्यान रखना है, इस पर कौन सा एंजाइम उपस्थित होगा? एटीपीएज सिंथेज एंजाइम उपस्थित होता है, जो कि एटीपी संश्लेषण का कार्य करता है। तो इसके द्वारा एटीपी के निर्माण का कार्य किया जाता है, वो भी किस झिल्ली पर उपस्थित होता है? आंतरिक झिल्ली पर उपस्थित होता है। इसके अतिरिक्त आप और ध्यान दीजिए तो आंतरिक झिल्ली होती है, उसी आंतरिक झिल्ली पर ही विभिन्न प्रकार के जो एंजाइम उपस्थित होते हैं, जो कि जो है श्वसन प्रक्रिया होती है, श्वसन की जो प्रक्रिया होगी उसमें सहायक होते हैं। इन्हें श्वसन में आप ध्यान दीजिए, ऑक्सीकारी जो फास्फोरिलीकरण होता है, ऑक्सीकारी फास्फोरिलीकरण होता है वह कहाँ पर होता है? तो आप ऑक्सीकारी फास्फोरिलीकरण के संबंधित एंजाइम होते हैं वे कहाँ पर उपस्थित होते हैं? तो आपको ध्यान रखना है इस झिल्ली पर उपस्थित होते हैं। तो आंतरिक झिल्ली पर ऑक्सीकारी फास्फोरिलीकरण से संबंधित एंजाइम होते हैं वे उपस्थित होते हैं, तथा इस पर क्या एटीपीएज सिंथेज एंजाइम युक्त ऑक्सीसोम कण उपस्थित होते हैं जो कि एटीपी संश्लेषण में सहायक होते हैं। तो ये हमें आंतरिक झिल्ली के बारे में ध्यान रखना है। और आंतरिक झिल्ली के अंदर के उभार होते हैं, इन उभारों को हम क्या कहते हैं? क्रिस्टी कहा जाता है। तो इनके उभार होंगे, उन्हें किस नाम से जाना जाता है? क्रिस्टी के नाम से जाना जाता है। तो आंतरिक झिल्ली होगी, उसमें बहुत सारे रैकेट के समान प्रवर्ध पाए जाते हैं, जिन्हें हम किस नाम से जानते हैं? तो उभार के नाम से जाना जाता है या क्रिस्टी के नाम से जाना जाता है। तो ये हमें ध्यान रखना है। अब ध्यान दीजिए, सबसे इसके अंदर की ओर होता है वह क्या उपस्थित होता है? तरल पदार्थ उपस्थित होता है, और उस तरल पदार्थ को हम क्या कहते हैं? मैट्रिक्स कहा जाता है। तो इसके अंदर की ओर का तरल पदार्थ होगा उसे हम किस नाम से जानते हैं? मैट्रिक्स के नाम से जानते हैं। और मैट्रिक्स के अंदर क्या क्या होता है? तो आरएनए उपस्थित होता है और डीएनए उपस्थित होता है और इसमें ध्यान दीजिए सितरस राइबोसोम उपस्थित होता है। राइबोसोम किस प्रकार के होते हैं? सितरस प्रकार के प्रोकैरियोट्स के समान इसमें राइबोसोम उपस्थित होते हैं। और डीएनए होता है वह भी प्रोकैरियोट्स के समान कैसा होता है? वर्ताकार नग्न डीएनए होता है, वर्ताकार द्विरज्जुकीय नग्न डीएनए होता है। तो ये हमें ध्यान रखना है, वर्ताकार द्विरज्जुकीय और किस प्रकार का डीएनए होगा? नग्न डीएनए होता है, वो इसके अंदर उपस्थित होता है, जो कि प्रोकैरियोट से समानता दर्शाता है, अर्थात इनकी उत्पत्ति हुई है वो प्रोकैरियोटिक ओरिजिन से हुई है, ये हमें ध्यान रखना है। तो मैट्रिक्स के अंदर क्या क्या उपस्थित होगा? आरएनए होगा, डीएनए उपस्थित होगा, सितरस राइबोसोम उपस्थित होता है और डीएनए होता है वह वर्ताकार द्विरज्जुकीय होता है। इसके अतिरिक्त और आप ध्यान दीजिए तो इनके अंदर मैट्रिक्स होता है, उसमें विभिन्न प्रकार के लवण एवं क्रेब्स चक्र के एंजाइम उपस्थित होते हैं। तो क्रेब्स चक्र के एंजाइम होंगे, वे एंजाइम यहाँ पर उपस्थित होते हैं। तो क्रेब्स चक्र कहाँ पर संपन्न होगा? तो आपको क्या ध्यान रखना है, मैट्रिक्स में, जबकि ऑक्सीकारी फास्फोरिलीकरण की क्रियाविधि होती है वह आपको ध्यान रखना है कहाँ पर संपन्न होगी, आंतरिक झिल्ली पर संपन्न होती है। तो ये हमें इस प्रकार से ध्यान रखना है mitochondria की संरचना के बारे में। एक बार वापस से सुन लीजिए, mitochondria दोहरी झिल्ली से घिरा हुआ रहता है जो कि वसा और प्रोटीन से बनी हुई होती है। बाह्य झिल्ली और आंतरिक झिल्ली, बाह्य झिल्ली सतत एवं लगातार होती है, जबकि आंतरिक झिल्ली होती है उसमें कई उभार उपस्थित होते हैं जिन्हें हम क्रिस्टी कहते हैं। आंतरिक झिल्ली होगी, उसी आंतरिक झिल्ली और बाह्य झिल्ली के बीच का अवकाश होता है उसे पेरीमाइटोकॉन्ड्रियल अवकाश कहते हैं, और पेरीमाइटोकॉन्ड्रियल अवकाश में पायरुविक और वसा के संबंधित एंजाइम उपस्थित होते हैं। तो इनके अपघटन से संबंधित एंजाइम होते हैं, वे पेरीमाइटोकॉन्ड्रियल अवकाश में उपस्थित होते हैं। फिर उसके बाद में आंतरिक झिल्ली में हमें ध्यान रखना है कि आंतरिक झिल्ली होगी उसमें क्रिस्टी या उभार पर क्या पाए जाते हैं, एफ not F one कण उपस्थित होते हैं, जिन्हें ऑक्सीसोम्स के नाम से भी जाना जाता है। इस पर एटीपी सिंथेज एंजाइम उपस्थित होता है और एटीपी सिंथेज एंजाइम होता है, उनके द्वारा एटीपी संश्लेषण का कार्य किया जाता है। अर्थात यहाँ पर ऑक्सीकारी फास्फोरिलीकरण की क्रियाविधि होती है और ऑक्सीकारी फास्फोरिलीकरण से संबंधित एंजाइम होते हैं वे भी आंतरिक झिल्ली पर उपस्थित होते हैं। फिर उसके बाद में आपको ध्यान रखना है जो आंतरिक झिल्ली के अंदर का भाग होता है, जैसे तरल भाग होगा उसे मैट्रिक्स कहते हैं, जिसमें आरएनए, डीएनए, सितरस, राइबोसोम, वर्ताकार और द्विरज्जु की नग्न डीएनए होता है, राइबोसोम सितरस प्रकार का होता है और इसमें क्रेब्स चक्र से संबंधित एंजाइम होते हैं वे उपस्थित होते हैं। फिर mitochondria का निर्माण कैसे होता है, तो आप ध्यान दीजिए कि mitochondria, नए mitochondria बनेंगे वो किससे बनेंगे, पूर्व mitochondria के विभाजन से बनते हैं, द्विखंडन के माध्यम से बनते हैं। तो ये हमें ध्यान रखना है। फिर उसके बाद में कार्य ध्यान दीजिए तो तीन इंपॉर्टेंट कार्य हमें ध्यान रखना है। सबसे पहला तो क्या ध्यान रखना है, इसको कोशिका का शक्ति गृह कहा जाता है, पावर हाउस कहा जाता है, क्योंकि यह किसका निर्माण करता है, एटीपी का निर्माण करता है। तो ये हमें ध्यान रखना है, mitochondria को कोशिका का शक्ति गृह कहा जाता है क्योंकि यह आपको ध्यान रखना ऑक्सीकारी फास्फोरिलीकरण के माध्यम से एटीपी का निर्माण करता है। तो एटीपी के निर्माण करता है, इस कारण से इसे कोशिका शक्तिग्रह कहते हैं। ये एटीपी ही होती है जो कि आगे विभिन्न उपापचयी क्रिया में एडीपी के रूप में परिवर्तित होगी, इनऑर्गेनिक फॉस्फेट के रूप में परिवर्तित हो जाएगी और एडीपी और इनऑर्गेनिक फॉस्फेट के रूप में निकलने के फलस्वरूप ऊर्जा निकलती है और इसी ऊर्जा का उपयोग विभिन्न प्रकार की उपापचयी क्रियाओं में किया जाता है। तो ये हमें ध्यान रखना है, जो डी फास्फोरिलीकरण होगा जिसके फलस्वरूप ऊर्जा निकलेगी और इसी ऊर्जा का उपयोग विभिन्न उपापचयी क्रिया में होता है, इस कारण से कोशिका का शक्ति ग्रह कहा जाता है। दूसरा हमें ध्यान रखना है कि जो दूसरा हम ध्यान दीजिए ग्लाइकोलाइसिस के फलस्वरूप जो बनता है वह आपको ध्यान रखना है पायरुविक अम्ल बनता है और पायरुविक अम्ल होगा उससे आपको ध्यान रखना है पायरुविक अम्ल होगा उससे क्रेब्स एसिटाइल कोएंजाइम ए बनेगा और एसिटाइल कोएंजाइम ए बनने के बाद ये एसिटाइल कोएंजाइम ए होगा वह प्रवेश करता है, वह किसमें प्रवेश करता है तो आपको ध्यान रखना है मैट्रिक्स में प्रवेश करता है। तो ये हमें ध्यान रखना है पायरुविक अम्ल का जो विघटन होगा वह कहाँ पर होता है, mitochondria के अंदर होता है। तो पायरुविक अम्ल का विघटन होगा वो mitochondria में होता है और पायरुविक अम्ल का mitochondria के मैट्रिक्स में जो विघटन होता है उस चक्र को हम किस नाम से जानते हैं, क्रेब्स चक्र। तो आपको सीधा सा ध्यान रखना है क्रेब्स चक्र का स्थल भी क्या होता है, mitochondria का मैट्रिक्स होता है। तो ये हमें ध्यान रखना है mitochondria के मैट्रिक्स में इस प्रकार की क्रियाविधि होती है। फिर उसके बाद में ऑक्सीकारी फास्फोरिलीकरण की क्रियाविधि होती है जिसके फलस्वरूप आपको ध्यान रखना है एटीपी का निर्माण होता है। तो ये सारी कार्य है वो किसके हमें ध्यान रखना है, mitochondria के। यानी mitochondria का मुख्य कार्य एटीपी के संश्लेषण का होता है। ये जो mitochondria है वो हमारा कंप्लीट होता है। नेक्स्ट अगली क्लास में हम नेक्स्ट कोशिकांग के बारे में चर्चा करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद, thank you.